If you don't know Hindi, this video is also available in English. Link is in description. Now let's start the video. Guys, हमारी cloud computing की सीरीज चल रही है, ये हमारा थर्ड video है, ठीक है। इससे पहले दो videos डल चुके हैं और फ्यूचर में और भी डलते रहेंगे। एंड हमारे चैनल पे बहुत सारे आपको पढ़ाई के रिलेटेड videos मिलते हैं, प्लस Interviews में कैसे प्रिपरेशन करनी है, हैक विद इन्फी क्या होता है, Codevita क्या है, ठीक है। infosys का मैंने अपना ट्रेनिंग एक्सपीरियंस भी डाला हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो के आप जाके जरूर देखिएगा, या फिर आप सर्च कर सकते हैं Infosys S E S experience and you will get everything in detail. बाकी इंडस्ट्री में क्या चल रहा है मैं आपको सब सिखाता रहता हूँ, तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा एंड चेक कीजिएगा चैनल को। 320 प्लस videos डले हुए हैं। एंड नाउ फटाफट से स्टार्ट करते हैं guys. In the previous video दोस्तों मैंने आपको समझाया कि cloud computing क्या होता है, एग्जाम में भी आप ये चीज़ लिख सकते हो, प्लस पूरा डिटेल में बताया कि सर्विस प्रोवाइडर क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ क्लाउड क्या है, बेसिक इंट्रोडक्शन मैंने इस वाले वीडियो में आपको दिया था, राइट। एंड देन आफ्टरवर्ड्स मैंने आपको गाइस एक और वीडियो पढ़ाया, उसमें मैंने आपको समझाया था कि आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है cloud computing की, एंड इन कैरेक्टरिस्टिक्स के मतलब ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जो कि हमारा cloud computing में हेल्प करती हैं, राइट। तो ये हमारी सारी चीज़ें होती हैं। ये आपके एग्जाम में भी कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन है कि write the characteristics of cloud computing, ये वीडियो जरूर देख लीजिएगा, this is important, okay. Link is in description, playlist की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। So first of all advantages देखते हैं दोस्तों, देन आफ्टरवर्ड्स मैं आपको डिसएडवांटेज बताऊंगा। एडवांटेज की अगर हम बात करते हैं, बेनिफिट्स क्या क्या हैं, देखो रिसोर्सेज तो आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, कभी भी कर सकते हो, 12 बजे रात को, सुबह 10 बजे, 3 बजे and so on, any time you can access the resources from any place, any time, from any device also, phone से कर लो, लैपटॉप से कर लो, या कहीं से भी कर लो। सेकंड है ऑन डिमांड सेल्फ सर्विस, मतलब आपको किसी थर्ड पार्टी के बीच में इंटरवेंशन की जरूरत नहीं है। मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में पॉइंट समझा दिया है। अगर आप डॉक्टर के पास जाते हो तो आपके पास एक रिसेप्शनिस्ट होती है ना, पहले रिसेप्शनिस्ट के पास जाओ, पर्चा लो, देन डॉक्टर के पास आप जा सकते हो। यहाँ पे वो झमेला नहीं है, सिंपली आपको जो भी सर्विस चाहिए आप बताओगे कि मेरे को यार ये वाली सर्विस चाहिए, एंड वो आपका जो सर्विस प्रोवाइडर है ना वो आपको डायरेक्टली सर्विस दे देगा, ठीक है। सो जो आपको चाहिए वो आप ले लोगे। अगर आपको 10 दिन के लिए चाहिए आप 10 दिन के लिए ले लो, उतने ही 10 दिन के लिए आपको पैसे पे करने पड़ेंगे। तो ये आपका सिनेरियो है। ऑन डिमांड सेल्फ सर्विस मतलब जो हमने रिक्वेस्ट करा डायरेक्ट मिल जाएगा, बीच में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अपने को, ठीक है। Third is reduced I T cost. अब पैसे है कि हमारे पैसे क्यों बच रहे हैं बेसिकली, क्योंकि यार हमको फिजिकली अपने सर्वर्स नहीं मतलब खरीदने पड़ रहे हैं, राइट। हमको मेंटेनेंस नहीं करनी, सॉफ्टवेयर अगर पुराना पड़ गया तो उसको अपग्रेड करने की टेंशन, सिक्योरिटी की टेंशन, वो सब चीज़ें हमको मतलब फालतू में हमारे को खर्चा करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सब चीज़ें हमारे बच जाते हैं, पैसे बच जाते हैं, ठीक है। एक टाइम के बाद आपका मतलब प्रोसेसर भी पुराना पड़ जाता है ना, 5-10 साल बाद, 10 साल तो मैंने ज़्यादा बोल दिया, मतलब within 4 to 5 years, 3 years आपका प्रोसेसर, मतलब हर साल नए प्रोसेसर्स आते हैं, राइट। सो वो चीज़ आपको बार बार फिर मतलब नई मशीन लेनी पड़ेगी, तो वो सारे हमारे खर्चे बचते हैं। तो हम cloud computing का यूज़ करके वो सब रिसोर्सेज को यूज़ कर सकते हैं, right. So that is a very good advantage, हमारे पैसे बच रहे हैं, we need not purchase hardware, no maintenance etcetera. I have explain you this. Scalability की मैं प्रीवियस वीडियो में भी बता चुका हूँ, पहले वीडियो में मैंने इनफैक्ट बताया था कि अगर आपको ज़रूरत है आप अपनी रिसोर्सेज को कभी भी स्केल अप कर सकते हो, और कभी भी जब भी आपको ज़रूरत नहीं है आप उसको स्केल डाउन रिक्वेस्ट डाल सकते हो, तुरंत आपकी लाइक जो सर्विस है जितने अगर आपने 2 घंटे लिए तो 2 घंटे की आपको चार्ज देना पड़ेगा, एंड अगर आपने 10 दिन यूज़ किया तो 10 दिन के ही पैसे पे करने पड़ेंगे, एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करनी है। सो स्केलेबिलिटी भी आपको प्रोवाइड होती है कि if traffic increase on website तो we can scale up any time, कभी भी हम अपने रिसोर्सेज को बढ़ा सकते हैं, और अगर ट्रैफिक बहुत ही कम है वेबसाइट पर तो हम अपने रिसोर्सेज को डाउन कर सकते हैं। That is totally dependent on us. तो हम उतना ही पैसा पे करेंगे जितना हमें यूज़ करना है, ठीक है। पे एज पर यूज़ तो मैं आपको हर बार ही समझा चुका हूँ। देन आफ्टरवर्ड्स नेक्स्ट गाइस आपका एक और पॉइंट है, हम कोलैबोरेशंस कर सकते हैं। कोई बंदा इंडिया में बैठा हुआ यूएस वाले बंदे के साथ प्रोजेक्ट कर सकता है, ओके।
लाइक like हमें अगर अपनी फाइल शेयर करनी है हम ड्रॉप बॉक्स यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहो तो। मतलब आप फ्रेंड्स भी हो, अगर आप अपने जैसे कि आपका ड्रॉप बॉक्स क्या है, क्लाउड प्लेटफॉर्म ही तो हो गया, गूगल ड्राइव है उसमें अपने वीडियो शेयर कर सेव कर सकते हैं, फोटोज सेव कर सकते हैं, कभी भी कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, राइट। सो वही चीज़ है, तो कोलैबोरेशन में भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं अपने किसी भी क्लाउड प्लेटफॉर्म को, राइट। देन आफ्टरवर्ड्स सिक्योरिटी भी हमारे को मिलती है। कैसे मिल रही है भैया सिक्योरिटी? आपके यहाँ डेटा जो है ना अलग अलग डेटा सेंटर्स पे स्टोर होते हैं, अलग अलग सर्वर्स पे स्टोर होते हैं। तो अगर एक सर्वर ख़राब हो गया तो ऐसा नहीं आपका डेटा हमेशा के लिए खो गया, नहीं, आपके पास और भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, मतलब आपका जो डेटा है और भी सर्वर्स पे अवेलेबल है, तो आप जब भी फेच करोगे डेटा आपको ऑब्वियसली मिलेगा। तो ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबिलिटी भी मिलती है आपको, तो सिक्योरिटी भी आपको प्रोवाइड होती है, राइट। और बाकी लोकेशन कहीं से भी आप एक्सेस कर सकते हो, किसी भी डिवाइस से आप एक्सेस कर सकते हो, तो इस पर डिपेंड नहीं करता है कि कौन सा डिवाइस है, कौन सी लोकेशन है। आप बांग्लादेश से एक्सेस करो, इंडिया से करो, पाकिस्तान से करो, यूएस से करो, इजिप्ट से करो, anywhere, right. It also saves our time. कैसे सेव कर रहा है भैया टाइम? हमें यार देखो अपडेट नहीं करना सॉफ्टवेयर, वो हमारा टाइम बच रहा है। अगर कोई हमारी स्क्रीन खराब हो गई या मशीन खराब हो गई, मतलब एग्जांपल अगर हम सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं ना, तो सर्वर का अगर कोई सीपीयू खराब हो गया, कुछ भी हो गया मतलब, तो हमको वो बदलना पड़ेगा, तो वो सारी टेंशन हमें नहीं लेनी है, तो हमारा टाइम बच रहा है उन सब झमेलों में। तो सिंपली हमें सही है सर्विस लेंगे और पे करेंगे और अपना यूज़ करेंगे, वो चीज़ है, ठीक है। तो ये आपके हो गए मेजरली आपके सारे बेनिफिट्स क्या क्या हैं। डिसएडवांटेज क्या है अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या है कि क्लाउड कंप्यूटिंग को हम एक्सेस ही नहीं कर पाएंगे अगर हमारे पास इंटरनेट ही नहीं होगा, है ना। So internet is a must. Now guys और भी डिसएडवांटेज बहुत सारे हैं, मैंने दो तीन ही लिख के रखे हुए हैं, आप लोग वेबसाइट एक्सेस मतलब रेफर कर सकते हैं। बाकी लैक ऑफ सपोर्ट, मतलब जैसे कि अलग अलग सर्विस प्रोवाइडर्स हैं ना, कुछ तो आपके रेप्यूटेड जैसे अमेजॉन एंड वेब सर्विस हो गया, A W S, Google cloud platform भी आपका होता है, जी सी पी, और भी बहुत सारे होते हैं। तो अलग अलग सर्विस प्रोवाइडर्स की अलग अलग सर्विसेज होती हैं, तो किसी किसी का सपोर्ट कम हो सकता है कि मतलब सपोज आपका आप एक्सेस नहीं कर पा रहे हो डेटा को और मतलब आपकी मीटिंग है बहुत अर्जेंट या कुछ भी, तो मतलब सपोर्ट कहीं पे आपको मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है। तो जो आपके फेमस है वहाँ पे तो आपको सपोर्ट अच्छा मिलता है, but that can also be treated as a disadvantage here also. So choose the cloud provider facility carefully, okay. And दोस्तों अगर हम अगली बात करते हैं तो you may not get all the features in everywhere. मतलब ये है कि कोई यार एक स्पेसिफिक स्टैंडर्ड नहीं है कि मतलब हर एक क्लाउड प्रोवाइडर को ये वाली सर्व ऐसी चीज़ें ही प्रोवाइड करनी पड़ेंगी एंड सो ऑन। तो there is no proper standard for that. So इसलिए हमको कहीं पे सारी फीचर्स नहीं मिले, ऐसा भी हो सकता है। तो वही है, अपना क्लाउड प्रोवाइडर को आप अच्छे से चुनें। तो मेजर डिसएडवांटेज यार आपका कनेक्शन का ही है, मतलब इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। बाकी डिसएडवांटेज आप अपना किसी भी वेबसाइट पे पढ़ सकते हो, आपको और भी मिल जाएंगी, बट मेजर यही है। एंड नए हो चैनल पर तो यार एक्सप्लोर करना चैनल को, बहुत बढ़िया वीडियोस आपको मिल जाएंगे, compiler design, cryptography and video अच्छे लगते हैं तो कमेंट जरूर किया करो यार, ठीक है, मतलब और लाइक जरूर किया करो वीडियो को, ताकि अपने को भी पता चले कि हाँ आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है। It motivates us to make more videos यार, that's it, okay. So please share with your juniors and explore करो चैनल को, एंड Instagram पे फॉलो करना ताकि आपको हर एक वीडियो अपडेट मिलती है। Telegram channel ज्वाइन करना या फिर वो आपकी इच्छा है। And abhishekdit user name, and that's it. Thanks for watching, take care, good bye, जय हिंद, वंदे मातरम।